तो हे गाइस, आज हम लोग पढ़ेंगे Methyl Alcohol के बारे में पूरी डिटेल स्टडी। तो देखो, जैसा कि आपको पता होगा कि हम लोग पढ़ रहे थे एल्कोहल, फिनॉल और ईथर चैप्टर, ठीक। तो इस चैप्टर में हमने इसके पहले वाले जो वीडियो हैं, इसके पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि एल्कोहल क्या होता है, एल्कोहल का वर्गीकरण कैसे किया जाता है, एल्कोहल यानी कितने प्रकार के होते हैं, ठीक। और उसके बाद हमने देखा था प्राथमिक एल्कोहल क्या होता है, द्वितीयक एल्कोहल क्या होता है। फिर हमने पढ़ा था कि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक एल्कोहल में अंतर क्या होता है। फिर हमने उसमें पढ़ा था विक्टर मेयर विधि, लुकास विधि। तो इन सब चीज़ों के बारे में हमने पहले ही पढ़ लिया है। और Methyl Alcohol क्या होते हैं, एथिल अल्कोहल क्या होते हैं, ये सब मैंने आपको इसके पहले वाले वीडियो में बता दिए हैं। आज हम लोग डिटेल स्टडी करेंगे Methyl Alcohol के बारे में, फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एथिल अल्कोहल के बारे में पूरी डिटेल स्टडी। फिर इसके बाद आपका ये जो एल्कोहल वाला पार्ट है इस चैप्टर में, ये आपका खत्म हो जाएगा। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ईथर, फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे फिनॉल, फिर आपका पूरा चैप्टर समाप्त हो जाएगा, ठीक। तो आज हम लोग एल्कोहल में पढ़ेंगे पूरी डिटेल स्टडी Methyl Alcohol की, ठीक। देखो Methyl Alcohol क्या होता है, सबसे पहले समझ लो इसका सूत्र क्या होता है। तो Methyl Alcohol का जो सूत्र होता है वो यहाँ पर लिखा है C H three O H, ये इसका सूत्र होता है। इसका जो आई यू पी ए सी नाम है वो क्या होता है, देखो ये Methyl Alcohol जो है, इस सूत्र का जो Methyl Alcohol नाम है ये इसका जनरल नेम है, यानी ये इसका सामान्य नाम है। और इसका जो आई यू पी ए सी नाम होता है वो होता है मेथेनॉल। क्या होता है, मेथेनॉल होता है, ठीक। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है कि इसका निर्माण सबसे पहले बॉयल ने किया था। किसने किया था इसका निर्माण? सबसे पहले बॉयल ने। और कैसे किया था? लकड़ी के भंजक, यहाँ पर देखिए सॉरी यहाँ पर लड़की लिख गया है तो इसको आप काट कर यहाँ पर लिख दीजिएगा लकड़ी, ठीक। अब यहाँ पर गलती से टाइप हो गया है तो यहाँ पर आप इसको बना लीजिएगा, ठीक। तो यहाँ पर लिखा है कि इसका निर्माण सब सर्वप्रथम बॉयल ने किया था और इसको कैसे किया था? लकड़ी के भंजक आसवन से किया था। ये भंजक आसवन कैसे किया जाता है या क्या होता है ये हम आपको आगे बताएंगे, ठीक, अभी, ठीक। तो क्योंकि इसका जब निर्माण करेंगे हम लोग, Methyl Alcohol जब निर्माण करेंगे तो वहां पर हम आपको अच्छे से बताएंगे कि ये लकड़ी का भंजक आसवन से इसने कैसे किया था, ठीक। तो इसको अभी जान लो कि ये इसको किसने किया था, सर्वप्रथम बॉयल ने किया था, लकड़ी के भंजक आसवन से किया था। अतः इसे लकड़ी के भंजक, लकड़ी का इंग्लिश क्या होता है, वुड, वुड होता है, ठीक। तो वही कहते हैं कि इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, वुड स्प्रिट या फिर वुड नेफ्था भी कहा जाता है, ठीक, नेफ्था कहा जाता है। तो आप इसको याद रखिएगा, वुड स्प्रिट या वुड नेफ्था यही होता है, Methyl Alcohol को ही बोला जाता है, ठीक। अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि इसके निर्माण की विधियां क्या हैं, यानी हम Methyl Alcohol को बनाएंगे कैसे।
देखो मेथिल अल्कोहल जो होता है ये भी एक प्रकार का आपका जो शराब होता है वो ही होता है, ठीक, आपका शराब होता है, लेकिन आप इसको पीना मत, ठीक, क्योंकि ये बहुत विषैला होता है। अगर आप इसको पी लोगे ना तो आप पागल भी हो सकते हो या फिर ज़्यादा पी सकते हो तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है, ठीक। तो ये एक प्रकार का अल्कोहल ही होता है, वैसे ही इसका सुगंध होता है, ठीक, सूंघने पर ये वैसा ही दिखता है, लेकिन दिखता नहीं है आपको, मतलब सूंघने पर आपको समझ में आता है कि ये जैसे अल्कोहल यानी जो शराब होता है, ठीक उसी तरह के जैसा ही होता है मेथिल अल्कोहल भी, लेकिन ये आपका शराब नहीं है, आप इसको पी नहीं सकते, ठीक, ये खतरनाक होता है, ठीक, तो आप इसको पीना मत, ठीक। अब देखो यहाँ पर इसको हम बनाएंगे कैसे, आप बना लेना लेकिन पीना मत, ठीक। तो यहाँ पर देखो निर्माण की इसकी विधियाँ क्या हैं, तो निर्माण की विधि में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको हेडिंग डालना है मेथिल हैलाइडों के जल अपघटन से। तो आपको सबसे पहले किससे बनाना है, मेथिल हैलाइड जो होते हैं उनका जल अपघटन कर दो तो आपको क्या बन जाएगा, आपको मेथिल अल्कोहल मिल जाएगा। तो मेथिल हैलाइड क्या होते हैं, सबसे पहले आप इसका सूत्र समझिए कि मेथिल हैलाइड क्या होते हैं। तो देखो मेथिल, मेथिल क्या होता है, सबसे पहले देखो मेथिल का सूत्र क्या होता है, तो मेथिल होता है सी एच थ्री। देखो आपको अगर नहीं पता है मेथिल क्या होता है, एथिल क्या होता है, ये सब चीज़ें नहीं पता है तो आप सबसे पहले हमारे इसके जो पहले वाले वीडियो हैं उसको देखिएगा, तो आपको एथिल मेथिल या एल्किल एल्किल वगैरह क्या होते हैं ये सब आपको पता चल जाएगा, ठीक। ये मेथिल का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, सी एच थ्री होता है। और हम क्या पढ़े हैं, मेथिल हैलाइड। यहाँ पर देखो हैलाइड जब कहेगा तो आपका ये हो जाएगा, ठीक। ये यक्स क्या होता है, यक्स का मतलब होता है हैलोजन परिवार होता है, और हैलोजन परिवार में यानी यक्स के स्थान पर सी एल भी हो सकता है, आप बी आर भी लिख सकते हैं या फिर आयोडीन भी लिख सकते हैं और भी लिख सकते हैं, ठीक। ये आपका हैलोजन परिवार में जितने भी तत्व होते हैं वो हैं, ठीक। तो इसके स्थान पर यहाँ पर सी एल भी हो सकता है, अगर सी एल होगा यानी देखो इसका नाम क्या है, मेथिल, ये क्या है, मेथिल है, ये हैलोजन है, इसलिए इसको हैलाइड बोलते हैं। तो ये ठीक, इसका नाम क्या है, मेथिल हैलाइड है। और यानी यक्स के स्थान पर आपका जैसे सी एच थ्री और इसके स्थान पर सी एल भी हो सकता है, या फिर इसके स्थान पर C H three B R भी हो सकता है, या फिर इसके स्थान पर आई भी हो सकता है, आई मीन्स आयोडीन हो सकता है, ठीक, ये आयोडीन होता है, ठीक। तो इसको, इसका नाम क्या होगा, methyl chloride, methyl bromide, methyl iodide. जब आई, आई हो जाएगा तो मेथिल आयोडाइड, ठीक। तो इस तरह से यानी कि इस मेथिल हैलाइड क्या होता है आप इतना समझ गए ना। अब आगे देखिए समझिए, अभी हमने जो देखा मेथिल हैलाइड, इसी मेथिल हैलाइड का हमें जल अपघटन करना है और जब जल अपघटन कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, मेथिल अल्कोहल मिल जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर लिखा है कि तनु क्षार के साथ क्रिया कराने पर मेथिल अल्कोहल बनाता है, ठीक। मेथिल हैलाइड का जल अपघटन करते हैं तो तनु क्षार यानी मेथिल हैलाइड जो होता है इसकी अवक्रिया जब हम किसके साथ कराते हैं, तनु क्षार के साथ कराते हैं तो हमें मेथिल अल्कोहल मिलता है, ठीक। अब कैसे कराएंगे इसकी अवक्रिया, चलिए मैं आपको बताता हूँ।
अब देखो यहाँ पर आपका मेथिल हैलाइड क्या हो जाएगा, मेथिल हैलाइड का सूत्र हमने अभी आपको बताया, ये आपका मेथिल हैलाइड का सूत्र हो जाएगा। और इसके बाद हमें किसके साथ अपक्रिया कराना है, तनु की, तनु क्षार के साथ जब हम अपक्रिया कराएंगे तो हमारा मेथिल एल्कोहल बन जाएगा, ठीक। तो देखो तनु क्षार क्या होता है, तनु क्षार हो जाएगा आपका एन ए ओ एच जैसे होता है या फिर के ओ एच भी हो सकता है, ठीक। तो ये तनु होते हैं। देखो तनु का मतलब क्या होता है और सांद्र का मतलब क्या होता है। तनु का मतलब होता है जो चीज़ पनघड़ होता है, आपका ऐसा विलयन जो आपका पनघड़ हो तो उसको हम तनु बोलेंगे। और सांद्र का मतलब होता है जो चीज़ थोड़ा से गाढ़ा हो, गाढ़ा टाइप में हो, वो आपका सांद्र होता है, ठीक। तो जब सांद्र होता है यानी गाढ़ा होता है, जब तनु बोलते हैं तो यानी कि वो बहुत, आ, पनघड़ होता है, ठीक। तो हमारा जो एन ए ओ एच है, ये जो जलीय विलयन है, तनु क्षार हमने लिया है, ये कैसा है, थोड़ा पनघड़ टाइप पर, ठीक। तो इसको हम क्या करते हैं, जब मेथिल हैलाइड के साथ इसका अपक्रिया करते हैं, मतलब आप सबसे पहले मेथिल हैलाइड लीजिए, उसको क्या करिए, तनु क्षार जो होता है यानी तनु क्षार जो होता है उसको मेथिल हैलाइड में ढील दीजिए। जब ढील देंगे तो जो अपक्रिया करेगा, कुछ देर अपक्रिया करेगा और बन करिए, यानी अपक्रिया करने के बाद वो कुछ ना कुछ बना देगा, तो वो क्या बनता है, वो मेथिल एल्कोहल बनता है, ठीक। तो आप समझ गए ना। तो यानी कि अब अगर आप कॉपी में उसी चीज़ को लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, मेथिल हैलाइड है, इसमें हमने क्या मिला दिया, तनु क्षार मिला दिया। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये जो एन ए है और यहाँ पर ये जो हैलोजन है, ठीक, ये इसके साथ बॉन्ड बना लेता है और यहाँ पर बन जाता है एन ए एक्स यानी सोडियम हैलाइड, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर सी एच थ्री बचा है, उसके बाद यहाँ पर ओ एच है, ठीक, ये ओ एच और ये सी एच थ्री, तो ये क्या बन गया, ये हमारा एल्कोहल है, ठीक। तो इस तरह से ये आपका क्या है, मेथिल एल्कोहल है, ये आपका है मेथिल एल्कोहल, ठीक, और ये है सोडियम हैलाइड। तो इस तरह से आप बना सकते हैं मेथिल हैलाइड से मेथिल एल्कोहल। अब देखो अगर आप मेथिल हैलाइड से मतलब मेथिल एल्कोहल नहीं बनाना चाहते तो चलिए मैं आपको और भी तरीके बताता हूं कि और आप किस चीज़ से बना सकते हैं मेथिल एल्कोहल। देखो थोड़ा सा हम आपको यहाँ पर थोड़ा से और अगर बता दें तो देखो यहाँ पर ये यहाँ, यहाँ पर आपका जो ये यक्स है, यक्स को आप, आपको मैंने बताया ये सब हैलोजन है, ठीक। तो यहाँ इसके स्थान पर आपका ये जो ये देखो टाइप रिएक्शन है, अगर आपको एग्जाम्पल में हम बताएं तो एग्जाम्पल में आप लिख सकते हो जैसे कि सी एच थ्री, इसके स्थान पर सी एल भी हो सकता है, बी आर भी हो सकता है। मान लिया मैंने सी एल लिख दिया और यहाँ पर तनुक्षार यानी कि ये क्या है, मेथिल क्लोराइड है। जब मेथिल क्लोराइड को हम तनुक्षार के साथ अपक्रिया कराएंगे तो यहाँ पर देखो एल्कोहल कैसे बनता है। यहाँ पर ये एन ए और यहाँ पर ये सी एल, ये आपस में जुड़ जाएगा और बना लेगा एन ए सी एल, ठीक। और यहाँ पर आपका क्या सी एच थ्री और ये ओ OH, ठीक, ये ओ OH, ये सी एल थ्री, ये बना लेगा Methyl Alcohol, ठीक। तो मेथिल क्लोराइड से Methyl Alcohol कैसे बनाया जाता है आप समझ गए ना। तो इस तरह से आप मेथिल क्लोराइड से Methyl Alcohol बना सकते हैं, ठीक। ये आपका टाइप रिएक्शन था और ये आपका एग्जाम्पल हो गया, ठीक। चलिए अब मैं आपको दूसरा मेथड बताता हूँ कि और किस चीज़ से आप बना सकते हो Methyl Alcohol. अब देखो जो दूसरा मेथड आपका है Methyl Alcohol बनाने का वो है फॉर्मेल्डिहाइड के अपचयन से। तो देखो ये जो फॉर्मेल्डिहाइड का अपचयन है, यानी इससे जो आप बनाओगे Methyl Alcohol, ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको टिक कर लीजिएगा जहां पर आप लिख रहे हो, ठीक। तो यहाँ पर क्या है लिखना है सबसे पहले फॉर्मेल्डिहाइड के अपचयन से, यानी हम फॉर्मेल्डिहाइड का अगर अपचयन कर दें तो भी हम Methyl Alcohol को बना सकते हैं। अब ये कैसे होगा चलिए अब मैं आपको बताता हूँ। तो देखो यहाँ पर जो आपका है फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड का जो सूत्र होता है वो क्या होता है एच सी एच ओ, ठीक। ये आपका फॉर्मेल्डिहाइड होता है। इसका जो आई यू पी ए सी नाम है वो क्या होता है मेथेनल होता है, ठीक। इसका जो आई यू पी ए सी नाम है वो है मेथेनल, ठीक। और इसका जो सामान्य नाम है वो फॉर्मेल्डिहाइड है, ठीक। तो फॉर्मेल्डिहाइड का हमें क्या करना है, अपचयन करना है, ठीक। तो जब अपचयन होता है तो हम क्या करते हैं, जब किसी भी चीज़ का अपचयन होता है तो अपचयन का मतलब होता है हाइड्रोजन का जुड़ना ही अपचयन कहलाता है, ठीक। तो या तो देखो अपचयन, अगर ऑक्सीजन निकल रहा है, ऑक्सीजन का निकलना अपचयन होता है, और अगर हाइड्रोजन जुड़ रहा है तो उसका अपचयन, उसको अपचयन बोलते हैं, ठीक। तो जब अपचयन कब होता है, जब हाइड्रोजन कोई जुड़ता है तो उसका अपचयन होता है, ठीक। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, फॉर्मेल्डिहाइड का अपचयन कर रहे हैं। तो अपचयन का मतलब होता है सी एच ओ, ये आपका फॉर्मेल्डिहाइड हो गया। अब हमें क्या करना है, इसका अपचयन करना है। तो जब अपचयन करेंगे तो यहाँ पर इसको हम हाइड्रोजन के साथ जोड़ेंगे। यहाँ पर जो हाइड्रोजन होगा वो क्या होगा आपका, नवजात हाइड्रोजन होगा, ठीक। यहाँ पर ये ब्रैकेट आपको लगाना जरूरी है, इससे पता चलता है कि ये नवजात हाइड्रोजन है। नवजात हाइड्रोजन का मतलब होता है कि ये अभी-अभी तुरंत बना है, ठीक, तुरंत का बना हाइड्रोजन है। जब हम इसका अपचयन करते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड का अपचयन करते हैं, तो देखो यहाँ पर क्या बनता है, ठीक। यहाँ पर जो आपका हाइड्रोजन होगा इसके हम दो अणु लेंगे, ठीक। यहाँ पर इसके हम दो अणु लेंगे, ठीक। अब देखो इसके दो अणु लेंगे। अब यहाँ पर क्या होता है, अभी देखो इसको अच्छे समझने के लिए, इसकी क्रिया को समझने के लिए हम आपको इसका स्ट्रक्चर बनाकर समझाते हैं। देखो यहाँ पर क्या होगा, आपका ये कार्बन है, इससे दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, ये दो हाइड्रोजन आपके जुड़े हुए हैं, ठीक, इस तरह से। और ये जो ऑक्सीजन है ये डबल बॉन्ड से यहाँ से जुड़ा हुआ है, ठीक, इस तरह से। अब हमें करना है इसका अपचयन, ठीक।
अब देखो इसका अपचयन कैसे होगा। अब यहाँ से आपका जो एक बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड में जो एक बॉन्ड है ये टूट जाएगा, ठीक। अब देखो टूट के जा, अब देखो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ। देखो जैसे कार्बन है, कार्बन, कार्बन की जो संयोजकता होती है, संयोजकता को अंग्रेजी में बोलते हैं वैलेंसी, ठीक। तो कार्बन की जो वैलेंसी होती है वो कितना होता है, चार होता है। तो इसका अगर वैलेंसी चार होता है तो इस तरह से ये होता है। तो यानी इसकी वैलेंसी चार होती है तो इसका मतलब होता है चाहे इससे क्लोरीन चार जुड़े, ठीक, या फिर इससे चार हाइड्रोजन जुड़े, कुल मिलाकर इसकी जो वैलेंसी है ये पूरी होना चाहिए। यानी यहाँ पर हर एक स्थान पर यहाँ पर चाहे सी एल जुड़ा हो या फिर हाइड्रोजन जुड़ा हो, ठीक। तो यानी कि जिसकी जो यानी कि वैलेंसी होती है उस पर सब फुल होनी चाहिए, ठीक, तभी वो कोई ना कोई आ, आपका यौगिक बनाएगा, ठीक, इस पर जब फुल होगा, ठीक। अब देखो यहाँ पर जैसे हाइड्रोजन जुड़ा होता है, ठीक, यानी कि जब ये किसी से अभिक्रिया करता है तो यानी कि इसकी जो वैलेंसी होती है, कार्बन की चारों वैलेंसी होती है, ये फुल होनी चाहिए, ठीक। इसी तरह से ऑक्सीजन की वैलेंसी कितना होता है, टू होता है, तो इसलिए ऑक्सीजन हमेशा क्या होता है, डबल बॉन्ड से या तो जुड़ा होता है या फिर आप, आपको ऑक्सीजन ऐसे भी दिख जाएगा, ठीक। तो कुल मिलाकर देखो एक आप एक इधर बॉन्ड हो गया, एक इधर बॉन्ड हो गया, ठीक, तो इसकी दो वैलेंसी हो गई, तो यानी कुल मिलाकर इसकी वैलेंसी पूरी होनी चाहिए, ठीक। तो इसी तरह से अगर जैसे मान लीजिए डबल बॉन्ड है, ये टूट रहा है और यहाँ पर सी है, ठीक, अगर ये बॉन्ड यहाँ से टूट रहा है, ठीक, अगर यहाँ से यानी एक बॉन्ड टूट रहा है तो इसका मतलब हुआ कि कार्बन का अगर एक बॉन्ड टूट चुका है तो इसका मतलब कार्बन के पास एक स्थान जुड़ने के लिए हो गया है, ठीक। देखो यहाँ पर इस तरह से एक बॉन्ड जुड़ा हुआ है, ठीक, और दूसरा बॉन्ड पर ऑक्सीजन नहीं जुड़ा है, ठीक। आपको हम ऐसे समझाते हैं। देखो मान लिया ये कार्बन है, ठीक, तो यहाँ से तो हाइड्रोजन यानी कि यहाँ पर ये जो आपका ऑक्सीजन है ये तो यहाँ पर हट चुका है, ठीक, और इस बॉन्ड से आपका ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, ठीक। तो और यहाँ पर देखो इसकी दो वैलेंसी होती है, तो इस तरह से इसका भी एक वैलेंसी खाली हो चुका है, यानी इस कार्बन की भी एक वैलेंसी खाली हो चुका है और इस ऑक्सीजन का भी एक वैलेंसी खाली हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर जो डबल बॉन्ड था वो एक बॉन्ड टूट चुका है, ठीक। अब यहाँ पर देखो इसका भी वैलेंसी खाली हो चुका है और इस कार्बन के भी वैलेंसी खाली हो चुका है। तो यहाँ पर देखो आपका क्या था, H C H double bond O, ठीक, और यहाँ पर हमने दो हाइड्रोजन लिए थे, ठीक, इसके साथ इसकी क्रिया कराया था, ठीक। तो यहाँ पर देखो दो हाइड्रोजन है, अब दो हाइड्रोजन में यहाँ पर देखो यहाँ पर एक हाइड्रोजन जुड़ जाएगा और एक हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ जाएगा, ठीक। तो अब आपको हम समझाते हैं, देखो देखो इसी तरह से यहाँ पर ये बॉन्ड अगर टूटेगा, यहाँ पर ये बॉन्ड टूटेगा तो यानी कार्बन की एक वैलेंसी खाली हो जाएगी और इधर ऑक्सीजन की भी एक वैलेंसी खाली हो जाएगी। यानी खाली हो जाए, हो जाने का मतलब ये है कि इससे एक हाइड्रोजन जुड़ सकता है और इस पर भी एक हाइड्रोजन जुड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर स्थान खाली हो चुका है जुड़ने के लिए, ठीक। तो यहाँ पर ये जो कार्बन है ऑलरेडी इससे दो हाइड्रोजन तो जुड़े हुए हुए हैं, ठीक। अब यहाँ पर एक हाइड्रोजन भी आकर और जुड़ जाएगा, ठीक। और इसके बाद यहाँ पर ये जो आपका ऑक्सीजन है, यहाँ पर इस ऑक्सीजन की भी एक वैलेंसी खाली हो चुकी है, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन इसके साथ, इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा और एक हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, तो ये बना लेगा ओ एच, ठीक। इसके साथ एक हाइड्रोजन जुड़ गया तो ये बन गया ओ एच, ठीक। और यही आपका क्या है, Methyl Alcohol है, ठीक। यही आपका Methyl Alcohol है, ठीक। समझ गए ना। तो किस तरह से आपको फॉर्मेल्डिहाइड, ये आपका है फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक, ये आपका है फॉर्मेल्डिहाइड है, ठीक। तो आप समझ गए ना कि किस तरह से फॉर्मेल्डिहाइड का अपचयन करके हमें Methyl Alcohol बनाना है, ठीक। तो इस तरह से आप फॉर्मेल्डिहाइड से Methyl Alcohol बना सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखो कुछ भी आपको करना नहीं था, यहाँ पर आपको इसका स्ट्रक्चर मैंने खोल के इसलिए बताया है ताकि आप इसको अच्छे से समझ जाओ, ठीक। तो अच्छे समझाने के लिए मैंने आपको इसे लिख दिया है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होता है फिर से हम आपको बताते हैं। यहाँ पर डबल बॉन्ड टूट चुका है, इसका भी वैलेंसी खाली, इसका भी वैलेंसी खाली, यहाँ से एक हाइड्रोजन इसके साथ जुड़ जाएगा, एक हाइड्रोजन इसके साथ जुड़ जाएगा और ये बना लेगा आपका Methyl Alcohol, ठीक। तो इस तरह से इसको आप लिख सकते हो C H three O H, ठीक। तो ये आपका Methyl Alcohol है, ठीक। इसको आप लिख सकते हो C H three O H, ठीक। ये आपका स्ट्रक्चर फॉर्म है, ठीक। तो इस तरह से आपको बनाना है। चलिए मैं आपको एक और मेथड बताता हूँ कि आप कैसे Methyl Alcohol को बना सकते हैं। देखो दो तरीके तो हमने बता दिया आपको कि कैसे आपको Methyl Alcohol बनाना है। अब तीसरा तरीका हम आपको बताएंगे डाई मेथिल ईथर के जल अपघटन से। अब कि आपको डाई मेथिल ईथर जो होता है उसका जल अपघटन करना है, तब आपको मिलेगा Methyl Alcohol, ठीक। इसमें क्या करना है, तनु H two S O four, ये क्या होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल होती है, ठीक। तो तनु H two S O four की उपस्थिति होगी और जल के साथ हमें क्रिया करना है, ठीक। जब जल के साथ हम क्रिया कराएंगे तो हमें Methyl Alcohol मिल जाएगा। उपस्थिति होगी H two S O four. और यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो आपकी रिएक्शन थी, सॉरी यहाँ पर आपने थोड़ा से हमने ध्यान नहीं दिया, ठीक। तो यहाँ पर आप यहाँ पर क्या लिख देंगे, यहाँ पर आप लिख देना लिथियम, यहाँ पर किसकी उपस्थिति, ये अपक्रिया जो होती है किसकी उपस्थिति में होती है, लिथियम एल्यूमिनियम लिथि हाइड्राइड, ठीक, यानी लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या फिर ईथर होगा, ठीक। तो ईथर होता है या फिर ईथर भी होता है या फिर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक। तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या ईथर की उपस्थिति में ये रिएक्शन होती है, ठीक। तो आप इसको लिख लीजिएगा, ठीक। अब की हमें क्या करना है, डाई मेथिल ईथर जो होता है, डाई मेथिल ईथर जो होता है उसका हमें अपचयन करना है, जल अपचयन करना है, ठीक। अब देखो डाई मेथिल ईथर क्या होता है, देखो ईथर का जो सामान्य सा सूत्र होता है वो क्या होता है, आर सॉरी यहाँ पर ओ होता है और इसके दोनों तरफ एल्किल जुड़े होते हैं, यानी एल्किल समूह जुड़े होते हैं, ये आपका ईथर होता है, ठीक।
तो देखो ईथर क्या होता है, इसके बारे में आप डिटेल स्टडी, यानी कि जब आपका मेथिल एल्कोहल एथिल एल्कोहल खत्म हो जाएगा तो इसके जस्ट बाद आपको पढ़ाया जाएगा ईथर। तो ईथर के बारे में आप पूरी तरह से डिटेल स्टडी में पढ़ेंगे, आप वेट करिए, ठीक। तो बस आप इतना अभी समझ लीजिए कि ईथर का सूत्र कैसा होता है, ओ होता है बीच में और ये दोनों तरफ इसके एल्किल जुड़े होते हैं, ठीक। एल्किल में मिथिल भी हो सकता है, एथिल हो सकता है, प्रोपिल हो सकता है, ब्यूटिल हो सकता है। इसी तरह से जितने भी एल्किल समूह होते हैं, एल्किल आर मीन्स एल्किल होता है, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर इसका सूत्र क्या हो जाएगा, हम यहाँ, हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर कहा इसको आप ईथर भी बोल सकते हो या फिर डाई एल्किल ईथर भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो, डाई एल्किल। देखो डाई क्यों, डाई यहाँ पर हम क्यों बोल रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि देखो हमने आपको पहले वीडियो में बताया था, ठीक, इस चैप्टर के, कि जब एक हो उसको हम लोग मोनो बोलते हैं, जब कोई चीज़ दो हो तो उसको हम लोग डाई बोलते हैं, जब कोई चीज़ तीन हो तो उसको हम ट्राई बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पर एक एल्किल, दो एल्किल, दो एल्किल है, इसलिए इसका सामान्य नाम क्या होगा, डाई एल्किल ईथर, ठीक। तो इस तरह से बोल सकते हो। अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, डाई मिथिल ईथर, इसका सूत्र कैसे बनेगा, देखो मेरे भाई, अगर आप ये देखो chemistry है और अगर आप सूत्र को नहीं पकड़ पाए तो आप chemistry को समझ नहीं पाओगे। तो आपको सबसे पहले सूत्र क्या होते हैं उनको ध्यान से उनको पढ़ना है, यानी समझना है और उनको मतलब ध्यान में रखना है, ठीक। तो यहाँ पर देखो डाई मेथिल ईथर का सूत्र कैसे बनेगा। अब यहाँ पर हम डाई बोल रहे हैं यानी ईथर, ये क्या हो जाएगा, दोनों तरफ इसके मिथिल जुड़ जाएंगे, बस आपका हो गया। देखो एक मिथिल ये हो गया, एक मिथिल ये हो गया, दो मिथिल हो गए, इसलिए हमने इसका नाम क्या बोला, डाई। और मिथिल कितने हैं, यानी डाई दो, दो मिथिल, और ये पूरा क्या होता है आपका, आपका ईथर होता है। तो इसका नाम क्या होगा, डाई मिथिल ईथर होता है, ठीक। तो इसको बोलते हैं हम लोग डाई मिथिल ईथर, यही होता है। तो आप इसको अच्छे से समझ लीजिए, डाई मिथिल ईथर ये है, ठीक। अब हमें क्या करना है, इसको जल के साथ अपक्रिया कराना है। देखो ज-, जब हम इसका जल के साथ अपक्रिया कराएंगे तो यहाँ पर देखो क्या बन जाएगा, ये आपका होता है डाई मिथिल ईथर होता है, ठीक। और यहाँ पर ये आपका होता है डाई मिथिल ईथर, और हमें इसका जल के साथ क्रिया कराना है, ठीक। तो देखो जल को हम समझने के लिए आपके इस तरह से लिख दिए हैं, ठीक। और किसकी उपस्थिति में होगा, तनु H two S O four की उपस्थिति में होगा, यानी जो आपका पनघड़ H two S O four होगा उसकी उपस्थिति में कराना है, ठीक। इसकी उपस्थिति में इसकी रिएक्शन कराना है। अब यहाँ पर देखो क्या होता है, अब यहाँ पर ये जो सी एस यानी ये वाला जो मिथिल है ये अपना बॉन्ड यहाँ से तोड़ देता है, ठीक। और यहाँ पर ये जो ओ एच, जो ओ एच है ये अपना बॉन्ड यहाँ से तोड़ देगा।
अब देखो यहाँ पर क्या होगा, ये अपना बॉन्ड यहाँ से तोड़कर हट जाता है, यहाँ पर ये अपना बॉन्ड तोड़कर ये हट जाता है, तो ये होगा सी एच थ्री, ठीक, यानी हट गया। और यहाँ पर जो ओ एच है ये भी यहाँ से अपना इस हाइड्रोजन से अपना बॉन्ड तोड़कर हट जाता है, तो ये जब हटकर यहाँ पर इस मेथिल के साथ अपना बॉन्ड बना लेता है, तो ये होता है, देखो इसका बॉन्ड टूट चुका है तो इसके भी पास जुड़ने के लिए एक स्थान खाली हो चुका है। ओ एच भी अपना बॉन्ड टूट चुका है तो इसके पास भी जुड़ने के लिए स्थान खाली हो चुका है, तो ये इसके साथ जाकर जुड़ जाता है, ठीक। तो ये ओ एच ऐसे बन जाता है। और यहाँ पर क्या बचा है, यहाँ पर सी एच थ्री, ठीक, यहाँ पर बचा है सी एच थ्री और ये आपका ओ बचा है और यहाँ से आपका बॉन्ड टूटा है और यहाँ पर ये हाइड्रोजन बचा है, तो क्योंकि इसका भी बॉन्ड टूट चुका है तो ये भी यानी इसका भी एक स्थान खाली हो चुका है जुड़ने के लिए, तो ये यहाँ से हटेगा और इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा इस ऑक्सीजन के साथ जुड़कर यहाँ पर ये, ये आपका Methyl Alcohol है, ये भी आपका Methyl Alcohol है, यानी यहाँ पर Methyl Alcohol के हमें दो अणु प्राप्त हो जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ पर आप लिख सकते हो, या, या तो आप इस ऐसे लिख दें या फिर आप डायरेक्ट इसको ऐसे लिख सकते हैं, यानी आप यहाँ पर इसको दो से गुणा कर दीजिए तो वही बात हो जाएगा आपका, ठीक। तो दो अणु हमें क्या मिल जाते हैं, Methyl Alcohol के दो अणु यहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक। जब हम डाई मेथिल ईथर को जल के साथ क्रिया कराते हैं तनु H two S O four की उपस्थिति में, तो हमें दो Methyl Alcohol यानी कि दो अणु आपके Methyl Alcohol के मिल जाते हैं, ठीक। तो इस तरीके से आप, आपको मैंने आपको तीन तरीके बता दिए हैं, तीन तरीकों से आप बना सकते हैं Methyl Alcohol, ठीक। तो किसी भी तरीके से बना सकते हैं। पहला हमारा मेथड क्या था, हमने बनाया था मेथिल हैलाइड से, ठीक। उसके बाद दूसरा मेथड हमारा क्या था, फॉर्मेल्डिहाइड का हमने अपचयन कर दिया, ठीक। तो अपचयन से आप बना सकते हैं। और तीसरा हमारा तरीका क्या है, डाई मेथिल ईथर को जल के साथ क्रिया करा दो, यहाँ से भी आप बना सकते हो Methyl Alcohol, ठीक। तो तीन तरीके से आप Methyl Alcohol को बना सकते हैं, ठीक। अब हम लोग पढ़ेंगे इसका औद्योगिक निर्माण, यानी कि औद्योगिक निर्माण का देखो मतलब क्या होता है। देखो अभी तक तो हमने यानी कि जो अल्कोहल बना रहे थे वो थोड़ा-थोड़ा बना रहे थे, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं बना रहे थे। लेकिन औद्योगिक निर्माण के मतलब देखो उद्योग का मतलब क्या होता है, उद्योग का मतलब होता है आपका जो बिजनेस होता है, जो व्यापार होता है, उसको क्या बोलते हैं, उद्योग, ठीक। अब देखो औद्योगिक निर्माण जब करना है, यानी आपको फैक्ट्री वगैरह जब खोलना है, और तब फैक्ट्री में आपको अगर खोलेंगे, आप कंपनी खोलेंगे, तो देखो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा माल तैयार करना पड़ेगा, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा अल्कोहल, मान लिया आपका Methyl Alcohol का काम है तो उसको बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन उसका करना पड़ेगा। तो जब औद्योगिक निर्माण होता है, यानी कि जब औद्योगिक के निर्माण के लिए जब करते हैं तो बहुत ज़्यादा मात्रा में हम लोग बनाते हैं। तो हम अब यहाँ पर पढ़ेंगे कि औद्योगिक निर्माण हम कैसे करें, मतलब कि इसका औद्योगिक निर्माण करेंगे जब हमें बहुत ज़्यादा मात्रा में Methyl Alcohol बनाना हो तो हम कैसे बनाएं, तो वो चीज़ अब हम आपको बताएंगे, ठीक। तो यहाँ पर औद्योगिक निर्माण में, यानी औद्योगिक निर्माण कैसे करना है, लकड़ी के भंजक आसवन से आपको करना है, यानी कि औद्योगिक निर्माण, ठीक। तो लकड़ी के भंजक आसवन से इसका औद्योगिक निर्माण किया जाता है, ठीक। तो औद्योगिक निर्माण का मतलब होता है कि जब हमें बहुत ज़्यादा बनाना हो, जैसे Methyl Alcohol का औद्योगिक निर्माण पढ़ना है, तो जब हमें बहुत ज़्यादा Methyl Alcohol बनाना है तो वो उसका औद्योगिक निर्माण हो जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पर सबसे पहले लिखा है, देखो इस विधि में क्या होता है, इसमें हम क्या करते हैं, वो आपने आपके गांव में या फिर आसपास में कहीं पर आप देखेंगे पिपरमिंट का एक तेल होता है, तो उसको जब हम लोग जाते हैं क्या कराते हैं, वहाँ पर खेतों में बहुत बोया जाता है, ठीक। जब उसको बोते हैं तो वहाँ पर एक टंकी होती है, पिपरमिंट की जो टंकी होती है, वहाँ पर उसको ले जाते हैं और उसको थोड़ा से उसको आ, मतलब थोड़ा से उसको घाम में आ, सुखा देते हैं। आ, जो आपका पिपरमिंट होता है उसको सुखाने के बाद वहाँ पर एक टंकी होती है, लोहे की एक टंकी होती है गोल गोल, ठीक। उसको वहाँ पर ले जा ले जाकर उसको वहाँ पर डाल देते हैं, ठीक। यानी उस टंकी में डाल देते हैं, ढक्कन बंद कर देते हैं, नीचे से यानी आग लगाते हैं। आग किसमें लगाते हैं, उस टंकी की, यानी कि जो टंकी उसको गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद क्या होता है, वहाँ से एक पाइप लगा होता है उस टंकी में, ठीक। तो वो पाइप से मतलब जो भाप बनता है, यहाँ पर जब इसको जलाओगे तो पिपरमिंट का वहाँ पर जो भाप बनता है, वो भाप उस, उस जो पाइप होता है उस पाइप के द्वारा जाता है। वहाँ पर एक इन, जो टिब्बिल होता है उस टिब्बिल के एक टंकी होता है, पानी वाला जो टंकी होता है, उस टंकी में एक जलेबी टाइप का एक फिर पाइप लगा होता है। तो उस पाइप में जब वो जाता है, जाने के बाद वो वहाँ पर ठंड यानी कि उसको, उसको जलेबी में, जलेबी जो होता है, जलेबी टाइप का जो पाइप होता है उसको पानी के अंदर ढल यानी कि डाल देते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, जब वो वाष्प वहाँ पर जाता है तो पानी में वहाँ पर संघनित होता है, यानी वो जल, जल मतलब कि वो क्या होता है, वहाँ पर ठंडा होता है, ठंडा होकर वो द्रव रूप में बन जाता है, ठीक। तो द्रव रूप में बन जाता है, तो इस तरह से वहाँ पर जो पिपरमिंट का तेल होता है उसको निकाला जाता है, ठीक। सेम प्रोसेस यानी सेम प्रक्रिया हम इसमें भी अपनाएंगे, ठीक। यहाँ पर भी इसी तरह से आपको करना है। यहाँ पर क्या करना है, ट्राली, यानी आपको एक ट्राली लेना है। ट्राली मतलब होता है वही जो आपका टंकी टाइप का होता है, गोल गोल टाइप का, ठीक। तो वही करना है, उसको लेना है। उसमें क्या करना है, जो लकड़ी होते हैं, लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े लेना है और उस ट्राली में डाल देना है। डालने के बाद उसको हम लोग क्या करते हैं, नीचे से उसको हम उसमें यानी उसको गर्म करते हैं, ठीक। और गर्म कैसे करना है, वायु के अनुपस्थिति में। यहाँ पर हमने लिख भी दिया है कि वायु की अनुपस्थिति में आपको 400 से 500 अंश सेल्सियस तक आपको गर्म करना है। अब देखो यहाँ पर क्या होता है, तो देखो यहाँ पर इस तरह से आपका एक टंकी टाइप, मान लीजिए आपका ये टंकी है या फिर आप ट्राली है, मान लीजिए आपका ये ट्राली है। अब आप इसमें क्या करेंगे, अब यहाँ पर आप लकड़ी के छोटे-छोटे टुकड़े लेंगे और उन टुकड़ों को इसमें यहाँ पर ऐसे ऐसे करके यहाँ पर डाल देंगे मान लिया। और डालने के बाद अब आप, और देखो यहाँ पर वायु नहीं होना चाहिए, यानी वायु की अनुपस्थिति होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? वायु की अनुपस्थिति होनी चाहिए, ठीक। अगर वायु की उपस्थिति हुआ तो ये जानते हो क्या होगा, ये आपका जल जाएगा, ठीक। देखो वायु जो होता है, वायु जो होता है, ऑक्सीजन जो होता है आपका, वो क्या करता है, जला देता है, किसी भी चीज़ को जला देता है, जलाने में वो सहायक कर, यानी सहायता देता है, ठीक। तो जब यहाँ पर वायु होगा ना तो ये जल जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पर बोला है कि वायु की अनुपस्थिति होना है, क्योंकि हमें भंजन इसका करना है, ठीक। भंजन का मतलब होता है उसको हमको भूंजना है, ठीक। जैसे भंजन का मतलब होता है क्या, भूंजना, किसी भी चीज़ को जो जले नहीं बल्कि वो भूंज जाए, भूंज मतलब आप समझ रहे हो ना, भूंज जाना, ठीक, भूंजना बोलते हैं। तो भंजन मतलब भूंजना, तो यानी कि हमें इसको जलाना नहीं है, वायु की उपस्थिति में अगर करोगे तो ये जल जाएगा, ठीक, ये भं-, इसका भंजन नहीं होगा। तो इसलिए वायु की इसको क्या करना है, अनुपस्थिति में इसका भंजन करना है। भंजन मीन्स इसको नीचे से आग लगाकर इसका ऐसे ऐसे करके नीचे से आग लगा देना है इस टंकी में, और इसको भंजन करना है, इसको गर्म करना है, तो इसका भंजन हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जब भंजन होगा तो यहाँ से कुछ ना, यहाँ पर जो होगा ये लकड़ी का जो आस, यानी कि जो आपका लकड़ी है, इसको क्या करना है, यहाँ पर ये जब इसका भंजन करेंगे तो यहाँ से कुछ ना कुछ भाप बनेगा, और भाप बन के ये एक पाइप में इसी तरह से आता है, ठीक। पाइप में आपका आ जाएगा, पाइप के द्वारा आपका आ जाएगा, और आने के बाद, ठीक, देखो ये चित्र नहीं बता रहे हैं, ये आपको चित्र बनाना पड़ेगा, इसका चित्र अभी हम आपको दिखा रहे हैं, वैसे आपको चित्र बनाना है। यहाँ पर क्या प्रोसेस होता है इसके औद्योगिक निर्माण का, वो हम आपको बता रहे हैं, ठीक। वहाँ पर आपको सिर्फ तरीका बता रहे हैं कि जब इसको आप ऐसे करोगे तो ये भाप बन जाएगा, और भाप बनकर ये आ, ऐसे आ जाता है, एक पाइप में आपको इसे लाना है, ठीक। और लाने के बाद उसको आपको संघनित करना है। संघनित मीन्स उसको आपको ठंडा करना है। ठंडा करोगे तो वो जो आपका जो यहाँ पर भाप बनकर यहाँ पर जो आ रहा है, ये आपका जो यानी कि भाज, यानी कि इसका जो भाजवन करने पर आसवन, इसका जो आसवन करने पर जो भाप बनकर आ रहा है, जब आप इसको ठंडा करोगे तो ये द्रव रूप में हो जाए। देखो गैस को जब आप ठंडा करते हो तो क्या बन जाता है, द्रव बन जाता है, ठीक। और द्रव को जब आप ठंडा करते हो, ज़्यादा ठंडा करते हो तो वो बर्फ बन जाता है, ठीक। तो द्रव यानी गैस को हमें क्या करना है, ये जो गैस बनकर यहाँ पर आ रहा है इसको हमें ठंडा करना है, संघनित करना है। जब आप ठंडा करोगे या संघनित यानी जिसको कहते हो करोगे तो यहाँ पर ये गैस यानी कि ये द्रव रूप में बन जाएगा और जब ये गैस द्रव रूप में बन जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे, यही हमारा वो जो द्रव बन जाता है वो कैसा होता है, जब आप इसको, इसका यानी कि जब आसवन करेंगे, जब आप इसका संघनन करेंगे, जब संघनन करोगे तो ये क्या बन जाएगा, ये एक बहुत गाढ़ा और लाल भूरा, यानी कैसा होगा, वो जो आपका द्रव मिलेगा वो गाढ़ा होगा और लाल भूरा रंग का होगा, ठीक। तो इस तरह से वो द्रव मिल जाता है और उस द्रव को हम लोग बोलते हैं पायरोलिग्नियस अम्ल, ठीक। वो हमारा होता है पायरोलिग्नियस अम्ल होता है, ठीक। अब यहाँ पर हम आपको इसी को, इसी प्रोसेस को लिख कर आपको हम दिखा देते हैं, आप उसको लिख लीजिएगा, ठीक। देखो यहाँ पर पूरा लिख दिया है कि इस विधि में लकड़ी के छोटे-छोटे टुकड़े लोहे के ट्राली यानी जो रिटार्ट होगा उसमें भरकर भट्टी को वायु की अनुपस्थिति में, देखो सौ अंश सेल्सियस पर आपका पानी उबलने लगता है। अब आप सोच सकते हो कि जब 400 से 500 सेल्सियस तक आप इसको गर्म करोगे तो ये कितना ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ठीक। तो आपको क्या करना है, इसको 400 से 500 सेल्सियस अंश सेल्सियस तक आपको इसको गर्म करना है और गर्म करके आपको इसका भंजन करना है, इसको भूंज डालना है, ठीक। और उसके बाद भंजन आसवन से बनने वाली जो वाष्प है, जो यानी आपका वहाँ पर जो वाष्प बनेगा उसका आपको संघनन करना है, उसको आपको थोड़ा ठंडा करना है, ठीक। संघनन करने पर प्राप्त जो गाढ़ा यानी जो यानी कि जब संघनन करोगे तो आपको गाढ़ा और लाल भूरा रंग का द्रव मिलेगा और उस द्रव का नाम होगा पायरोलिग्नियस अम्ल, वही आपका कहलाता है पायरोलिग्नियस अम्ल। देखो यहाँ पर वायु की अनुपस्थिति अंडरलाइन कर दिया क्योंकि आप इसको याद रखिएगा कि वायु की अनुपस्थिति होता है आपका बहुविकल्पी प्रश्न भी बन सकता है, ठीक। और यहाँ पर पायरोलिग्नियस अम्ल क्या होता है, इस तरह से आपका एक क्वेश्चन बन जाता है कि पायरोलिग्नियस अम्ल क्या होता है या इस पर टिप्पणी लिखिए, तो आप इसको याद रखिएगा कि पायरोलिग्नियस अम्ल क्या होता है, ठीक। ये एक गाढ़ा लाल भूरा रंग का द्रव होता है, ठीक। तो इसके औद्योगिक निर्माण की जो विधि थी ये आपका हो चुका है। अब हम आपको चलिए इसका चित्र दिखा देते हैं।